दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव चल रहा है तो इस समय सारी बातें चुनावी होती हैं, क्योंकि चुनाव किसी क्षेत्र, प्रदेश, देश के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण हुआ करता है। पाँच साल में आने वाला चुनाव अगले पाँच साल के लिए नीति और दिशा तय करता है कि प्रदेश या देश किसके हाथों में और कैसे चलेगा, इलाका किसके हाथ में होगा, क्षेत्र का विधायक कौन होगा, कैसे क्या चलेगा। चुनाव के अंदर गांव का, गोत्र का, पाल का, इन सब का बड़ा महत्व होता है। जो लोग चुनाव लड़ते हैं उनके लिए उनका पैतृक गांव, उनका पैतृक अपना शहर का एरिया, वार्ड, मोहल्ला, गली, या इसके साथ साथ अगर आगे चलते हैं तो फिर उनकी पाल, उनकी गोत्रे बड़े मायने रखते हैं। मैं आपसे चर्चा में हूँ फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र की एक विधानसभा सीट जो राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है और जिसका प्रमुख बात यह है कि ऐसी विधानसभा सीट है जिसमें कोई कस्बा या शहर नहीं है। शहर तो दरकिनार, कोई कस्बा भी नहीं है। मैं आपसे बात कर रहा हूं पृथला विधानसभा की, और पृथला विधानसभा के जो कैंडिडेट्स हैं, जो प्रत्याशी हैं, टेकचंद शर्मा भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं, रघुवीर सिंह तेवतिया कांग्रेस के कैंडिडेट हैं। कैंडिडेट और भी बहुत सारे हैं, लेकिन प्रमुख कैंडिडेट ये दोनों ही हैं। तो चर्चा इसलिए ज़्यादातर इनका ही हुआ करती है और इस वीडियो में आपसे बात करूंगा मैं रघुवीर सिंह तेवतिया जी के लिए, कांग्रेस के कैंडिडेट। जनौली गांव है रघुवीर सिंह तेवतिया का, और जनौली और अलावलपुर ये दोनों गांव साथ लगते हुए गांव हैं। तेवतिया पाल के ठोंडा हैं, तेवतिया पाल के पंच हैं, तेवतिया पाल के मुकदम हैं, तेवतिया पाल के बड़े हैं रघुवीर सिंह तेवतिया। गांव के सरपंच भी रहे हैं। चौथी बार चुनाव मैदान में है, चौथा विधानसभा चुनाव है इनका। 2009, 2014, 2019 और अब 2024। 2009 का विधानसभा चुनाव जीते, उसके बाद में चुनाव जीत नहीं पाए। इस बार 2024 के चुनाव में चुनावी वैतरणी पार करने के लिए पूरी ताकत से जुटे हुए हैं। रघुवीर सिंह तेवतिया का मैं वायरल Facebook पर एक वीडियो देख रहा था, उसमें रघुवीर सिंह तेवतिया से कुछ लोग कोई शायद उलाहना कर रहे हैं, जिसके जवाब में रघुवीर सिंह तेवतिया कह रहे हैं कि आप अलावलपुर जनौली की बात करते हो, अलावलपुर जनौली मुझे पिचासी परसेंट वोट देता है, वो भी बिना मांगे। मैंने आपको पहले ही बताया कि जनौली उनका अपना पैतृक गांव है और अलावलपुर साथ लगता हुआ गांव है। अलावलपुर जनौली को दोनों को जोड़ करके भी कई बार देखा और कहा जाता है। दोनों गांव तेवतिया पाल के गांव हैं। हालांकि अलावलपुर में डागर मतदाता भी बड़ी संख्या में है, डागर पाल के भी, लेकिन गांव तेवतिया पाल का माना जाता है। देहात देहाती कहावत होती है, देहात में कहा जाता है कि फलाना गांव फलानी पाल को बाजे, तो यानी कि जो अलावलपुर गांव है वो तेवतिया पाल का बाजता है, तेवतिया पाल के नाम से चलता है। इसलिए रघुवीर सिंह तेवतिया कह रहे थे कि ये गांव जो अलावलपुर और जो जनौली है, यहाँ बिना मांगे वोट, बिना मांगे हुए उनको पिचासी फीसद तक वोट देते हैं।
चुनाव प्रचार चल रहा है तो चुनाव प्रचार के दौर में सभी लोग लगे हुए हैं। आज भूपेंद्र सिंह हुड्डा आए थे रघुवीर सिंह तेवतिया जी के लिए, तो रघुवीर सिंह तेवतिया के जो पैतृक गांव मैंने उनके पाल के गांव बताए, अलावलपुर गांव में आज सभा थी टेकचंद शर्मा के पक्ष में और वो सभा करने आए थे लक्ष्मी नारायण चौधरी, उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री हैं। साथ लगते मथुरा जिले की वो छाता विधानसभा के विधायक हैं, कई बार के विधायक हैं और दिग्गज बड़े खासकर जाट नेता हैं। जो गांव पंचायत पाल की राजनीति है उनमें उनका बड़ा वर्चस्व है, योगदान है। एक सभा तो उनकी हो रही थी अलावलपुर गांव के अंदर। अगर मैं हाजिरी के लिहाज से मानूं तो वो हाजिरी के लिहाज से वो सभा अच्छी थी, ठीक ठाक सभा थी। उसके अंदर बड़ा उत्साह था, लोगों में जोश था। आप देख सकते हैं, मैं आपको फुटेज दिखा रहा हूं, जो वो फूलों की वर्षा कर रहे हैं, ये वो सब कुछ हो रहा है। और उसके अंदर तो अलावलपुर गांव में वो जो सभा हो रही है टेकचंद शर्मा की, ये आपने नज़ारा देखा। इसके अंदर बताया जा रहा है कि अलावलपुर गांव की तरफ से बड़ा समर्थन मिला टेकचंद शर्मा को। उससे पहले एक सभा हुई अलावलपुर गांव में ही, आज दिन में ही उनतीस तारीख को ही टूर प्रोग्राम मैंने देखा था दीपक डागर का, और उनकी Facebook वॉल पर देख रहा था तो उन्होंने कहा है कि अलावलपुर अलावलपुर बन्नी वाले बाबा की आ, मंदिर के नाम से फेमस है। अलावलपुर बन्नी वाले मंदिर जो है उसके एक महंत हैं, बड़े संत हैं, बड़े महाराज हैं, फलाहारी बाबा, उनके नाम से मशहूर है। तो Facebook पोस्ट में देख रहा था उनकी दीपक डागर की, निर्दलीय प्रत्याशी लड़ रहे हैं बैट बल्ले के साथ। दीपक डागर ने भी कहा कि देवतुल्य सरदारी का स्वागत है, और उनकी भी जो फोटोज़ में देख रहा था, फोटोज़ आप भी देख सकते हैं, उसमें भी ठीक ठाक उन्होंने गैदरिंग अच्छी की हुई है, ठीक ठाक भीड़ है। अब बड़ा सवाल ये है कि जो पृथला विधानसभा क्षेत्र का प्रमुख गांव और कांग्रेस कैंडिडेट चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया का जो अपना गांव है, यानी कि अलावलपुर और जनौली, ये जो उनके अपने गांव हैं, और वो कह भी रहे थे, तो अलावलपुर गांव के अंदर कहीं कोई डेंट तो नहीं है। इतनी बड़ी संख्या में अगर वहाँ पर विपक्षी प्रत्याशी, एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं दीपक डागर, टेकचंद शर्मा भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट, उनके समर्थन में अगर इतना बड़ा लाभ लश्कर हो रहा है, इतनी भीड़ हो रही है, तो फिर राजनीतिक गलियारों में तो चर्चा का विषय बनेगा, राजनीतिक क्षेत्रों में तो बात जाएगी। क्योंकि रघुवीर सिंह तेवतिया का मैंने आपको पहले ही उनका मैंने बयान भी सुनवाया है, और ये उन्हीं की Facebook वॉल से लिया है हमने, जिसमें वो बता रहे थे कि अलावलपुर और जनौली गांव उनको बड़ा समर्थन देता है, लेकिन आज के दिन में अगर अलावलपुर और गांव के अंदर बड़ी सभा ये करने में कामयाब हो जाते हैं या इनकी बड़ी एंट्री होती है, दीपक डागर तो इंडिपेंडेंट और टेकचंद शर्मा बीजेपी कैंडिडेट, तो क्या फिर कहीं तिलिस्म घट रहा है क्या रघुवीर सिंह तेवतिया का, या कहीं अलावलपुर गांव में उनको कोई किसी प्रकार की परेशानी आ सकती है? हमारे जो सुधी दर्शक हैं पृथला विधानसभा क्षेत्र के और खासकर अलावलपुर जनौली ऐसे बड़े गांवों के, वो हमारे वीडियो पर देख करके बता सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में कि क्या हो रहा है। ज़रूर बताएं कमेंट्स बॉक्स में। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.